अनिल कपूर की बेटी रिया कपूर ने सोचल मीदिया हैंडल पर अपनी एक फोटो डालते हुए एक ऐसी बात कह दी जस पर अब लोगों के रियक्शन आरहे हैं अनिल कपूर की बेटी रिया कपूर फिल्म इंडस्ट्री से तो दूरी बनाये रखती है लेकिन उनके अपने रूल्स अपने प्रिंसिपल्स हैं जिन्दगी को जीने के लिए रिया कपूर एक अलग सोच से चलती है और वो अपनी शर्तों पर ही जीती है बले ही उन्हें शादी अपने घर में करनी हो या फिर करवाचोत नहीं करना हो इस तरह की चीजे वो अलरीडी अपने सोचल मीडिया हैंडल से क्लियर कर चुकी है और इस बार रिया कपूर ने अपनी बोडी के बारे में बात कही है जहां हमने देखा कि फिल्म इंडस्ट्री में लोग अपने आपको स्लिम दिखाते हैं जो भी शरीर का मोटा पार्ट होता है उसे या तो फोटो में नहीं दिखाएंगे या फिर उसे क्रॉप कर देंगे वही रिया कपूर ने इस बार तो कह दिया है कि हाँ मैं पास्ता खाती हूँ और मैं आपसे नहीं चुपा सकती कि मेरे हिप्स बड़े हैं जी हां रिया कपूर ने इस बार यही बात सोशल मीडिया हैंडल पर कही है रिया कपूर इस बार माल्दीव में छुटिया मना रही है और छुटिया मनाते हुए ही उन्होंने स्विविंग पूल से बिखनी के अंदर अपने पिच्चर शेयर की है एक पिच्चर में तो वो खड़ी हैं और इसी पिच्चर में उनके हिप्स नजर आ रहे हैं और अपने हिप्स के बारे में बात करते हुए रिया कपूर ने कहा है कि इस बार मैंने इस फोटो में एडिटिंग जो है वो मिनिमम रखी है क्योंकि अब मैंने डिसाइड किया है कि मैं अपने दम पर और मेरा शरीर जैसा है उसी पर ग्रो करूंगी फिर चाहे मेरे हिप्स बड़े ही क्यों न हो मैं पास्ता खाते हूँ इसलिए मेरे हिप्स ऐसे हैं कुछ इस तरीके से रिया कपूर ने अपनी पिच्चर्स शेयर की है अब रिया कपूर की सोशल मीडिया पर तारीफ हो रही है कि कैसे वो अपनी बॉडी को पसंद कर रही है और बॉडी जैसी है वैसी उसे एक्सेप्ट कर रही है वैसे फिल्म इंडस्ट्री के बाहर भी लोग बॉडी जैसी है वैसी एक्सेप्ट करते हैं वो तो फिल्म इंडस्ट्री ही है जहां पर कहा जाता है कि कैमरे के सामने आने के लिए आपका एक particular figure होना जरूरी है आपके waistline की size ये होनी चाहिए, यहाँ की size ये होनी चाहिए यही कारण है कि कई सारी actresses अपने आपको sexy, सुन्दर और कैमरे में fit बैठाने के लिए अपनी दर्दनाख surgeries करवाती है हमने देखा कि पिछले कुछ समय से जानवी कपूर के शरीर में कितने चेंजिस नजर आए हैं जो जानवी कपूर पतली दुगली सी नजर आती थी वो आज एक बॉमशेल के रूप में नजर आ रही है जो इंडियन किम कारडाशिन कहला रही है लेकिन ऐसा फिगर पाना आसान नहीं है इंसान को कई सारी सर्जरी से गुजरना पड़ता है हाला कि जानवी कपूर ने ये फिगर कैसे पाया इसके बारे में जानवी ने अभी तक चुपी साधी हुई है